परिचय चात्रो, आज हम पारीतंत्र के विशय में सीखेंगे कोई बता सकता है कि पारीतंत्र क्या है? हाँ सेर, एक निकाए जिसमें जैवघटक तथा अजैवघटक एक इकाई के रूप में समलित रूप से क्रिया करते हैं बहुत अच्छे, जैवघटकों से तुम्हारा क्या आशे है? सेर, इसमें सभी सजीव चीज़े आती हैं और अजैवघटक क्या होते हैं? इसमें सभी निर्जीव चीज़ें जैसे की सूरिका प्रकाश समलित है जो सजीवों की वृध्धी में सहयक है बहुत अच्छे, इस पार्ट में हम पारी तंद्र की क्रिया विधी के बारे में सीखेंगे तो आओ शुरू करें उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्ने करने में सक्षम हो जाएंगे पारी तंद्र की सन्दचना एवं प्रकारे का वळन करना पारिस्थितिक प्रामिट का वळन करना पारिस्थितिक अनुक्रम की व्याख्या करना पात्पों के अनुक्रम का वळन करना पोशक चक्र की व्याख्या करना और पारी तंद्र सेवाओं के विशे में जानना पारी तंद्र संदचना एवं क्रियाशीलिता पारी तंद्र में किसी क्षित्र के समस्त जैव वा अजैव घटक तथा उनकी अनियोन्न क्रियाएं समलित होती हैं प्रतेक बारी तंत्र में जीवों का विन्यास एक या अधिक पर्ते या इस्तर बनाता है। प्रतेक में विशिष्ट प्रकार की प्रजातियों की समिश्टियां होती हैं, जो स्तर विन्यास कहलाता है। स्तरविन्यास जल के बड़े निकायों जैसे की जीलों एवं महासागरों में भी पाया जाता है इनमें स्तरों का विभेदन प्रकाश की प्रविश्यता तापक्रम घुली ऑक्सीजन की मात्रा इत्यादी के द्वारा होता है किसी बारी तंद्र के मुख्य प्रकार निम्न हैं उत्पादक्ता, अबघटन, उर्जा प्रवाह, पोशन चक्र उत्पादक्ता प्रात्मिक उत्पादक्ता वहदर है जिस पर उर्जा को प्रकाश संशलेशक तथा रसायन संशलेशी स्वपोशियों द्वारा कार्बनिक पदार्थों में परिवर्टित किया जाता है इसे भार प्रती ग्राम वर्क या उर्जा किलो कैलरी प्रती मीटर वर्क के रूप में व्यक्त किया जाता है जव मात्रा के उत्पादन की दर उत्पादक्ता कहलाती है इसे प्रती ग्राम वर्क प्रती वर्ष के रूप में परिभाशित किया जाता है उत्पादक्ता को सकल प्राथमिक उत्पादक्ता यानि जी पी पी तथा नेट प्राथमिक उत्पादक्ता यानि एन पी पी में विभाजित किया जा सकता है किसी क्षेत्र या निकाए में उत्पादक्ता की कुल मात्रा सकल प्राथमिक उत्पादक्ता कहलाती है कार्बनिक पदार्थ की एक निश्चित मात्रा का उप्योग उत्पादक्कों के जीवन हेतू श्वासन आदी में उप्योग कर लिया जाता है और अफशेश बचने वाली मात्रा नेट प्रात्मिक उत्पादक्ता यानि NPP कहलाती है उधारन के लिए पादब द्वारा उत्पादित GPP की एक निश्चित मात्रा इसके अपने श्वासन हेतू उप्योग कर लिया जाती है NPP बराबर GPP माइनस श्वासन में एक शती हुई उजा प्रती इकाई समय तथा क्षेत्रफल पर पोशितों की जैव मात्रा में बढ़ोत्री की दर दुईतियक उत्पादक्ता कहलाती है प्रात्मिक उत्पादक्ता पोशक तत्वों तथा विविधा परियावरनिय कारकों पर नेभर होती है अपघटन अपघटन वह प्रक्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक पदार्थ, सरल कार्बनिक पदार्थों में और अन्तता अकार्बनिक योगिकों के रूप में खंडित किये जाते हैं अपघटन हेतु कच्ची समगरी होती है अपघटाहारी ऐसी जीव होते हैं जो अपघट से आहार प्राप्त करते हैं और इसे सरल योगिकों में विखंडित कर देते हैं अपघटन के निम्निचरण होते हैं खंडन ये अपरत को सरल योगिकों में विखंडित करने की प्रक्रिया है। निक्षालन यह प्रक्रितिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा जल में विलह पदार्थ जैसे की उर्वरक कीटनाशी आदी खुलकर ब्रेदा या अप्षिष्टों से बाहर चले जाते हैं। अपचय एंजाइमों द्वारा अपरत को सरल कार्बनीक योगिकों में और फिर अकार्बनीक योगिकों में परिवर्तित किया जाना अपचय कहलाता है। ये एंजाइम जीवाणों एवं कफकों जैसे अपघटकों द्वारा स्रवित होते हैं। अब घटन के चरण हुमिफिकेशन हुमस बनने की प्रक्रिया हुमिफिकेशन कहलाती है ब्रेति तथा सर्ते जयवपदार्थ को हुमस में विखंडित करने वाले जीवाणियों से अनियोनिक रिया द्वारा ब्रिदा में हुमस बनता है निर्मिफ होने वाला हुमस अब घटन की दर को कम कर देता है खनीजी करण ये वह प्रक्रिया है जिसमें कुछ सूख्ष्म जीवों द्वारा हुमस का पुना खंडन किया जाता है और अकारवनिक पोशक तत्व मुक्त किया जाते है उर्जा प्रवाह उत्पादक समानिता पन हरित धारक स्वपोशित जीव होते हैं जो सूरे के प्रकाश की सहायता से प्रकाश संशलेशन क्रिया के द्वारा अकारवनिक कच्छी सामक्रियों से कारवनिक योकिक बनाते हैं हरित पादप पारी तंत्र में उत्पादक माने जाते हैं उपभोगता ऐसे जीव होते हैं जो अन्य सजीवों से पोशक तत्व या भोजन प्राप्त करते हैं ये परपोशित होते हैं चित्र में प्रदर्शित समस्त जन्तू उपभोगताओं की श्रिणी में आते हैं उपभोगता दो प्रकार के होते हैं शागाहारी और मास भग्षी शागाहारी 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 पादपों से सीधे अपना आहार प्राप्त करते हैं ये प्राथमिक उपभोगता भी कहलाते हैं। उधारन के लिए शलब, इरन इत्यादी, स्थलिये पारी तंत्र के कुछ शाह काहारी हैं। प्रोटेजवा, मृदू कवची, क्रस्टेशियन इत्यादी, कुछ जलिये पारी तंत्र के शाह काहारी हैं। मांस भक्षी मांस भक्षी वे खादेश रंकला में शीर्श स्थान धारन करते हैं और शीर्श मांस भक्षी कहलाते हैं पादपों एवं जन्तूं दोनों का अपभोग करने में सक्षम जन्तू सर्वहारी कहलाते हैं जैसे की मनुष्य अपमार्जिक, मृत तोप जीवी, सूख्षम जीव जैसे की जीवाणूं और कव के त्यादी होते हैं जो उत्पादकों तथा अपभोगताओं के मृत शरीरों वा उनके कारबनिक अप्षिष्टों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं अपमार्जकों को प्राया उनके छोटे आकार के कारण सूख्षम उपभोगता भी कहा जाता है सुरोज से पादपों में उर्जा का इस्थानांतरं जो सजीवों की एक श्रिंखला के माध्यम से आहार लेने और आहार बन जाने की प्रक्रिया द्वारा होता है वहाँ खाद्दे श्रिंखला कहलाता है चारण खाद्दे श्रिंखला सदेव हरित पादपों से आरंब होकर त्रीतियक उपभोगता स्तर तक जाती है और हरित पादप सौर उर्जा को अफशोशित करने वाले पहले सजीव होते हैं जबकि अप्रद खाद श्रंखला अप्रद हारियों से आरंब होती है, इस खाद श्रंखला में जीवानूं और कवक प्रथम होते हैं। किसी पारिस्थितिक समुदाय में खाद श्रंखलाओं का अन्योन संबंध खाद जाल कहलाता है। उर्जा प्रवाहा पोशी स्तर खाद श्रंखला में अपने आहार संबंधों के अनुसार जीव एक स्थान क्रहन करते हैं, जो उनका पोशी स्तर गहलाता है। सूरे तथा पोशक तत्वों से उर्जा उत्पन करने वाले पादप प्रथम पोशी स्तर पर होते हैं। इसके पश्चात पादप खाने वाले शाकाहारी दूतिय पोशी स्तर पर आते हैं। तीसरे स्तर पर प्रात्मिक मांस भख्षी आते हैं क्योंकि वे शाकहारियों को खाते हैं चौते स्तर पर दूतियक मांस भख्षी आते हैं क्योंकि वे प्रात्मिक मांस भख्षियों को खाते हैं विभिन पोशी स्तरों में किसी दिये गए समय पर उपस्तित सजीव समगरी की मात्रा इस्तित शस से कहलाती है। उत्तरवर्ती पोशी स्तरों के साथ उर्जा प्रवाह की मात्रा घड़ती जाती है। उत्पादक सोरी की उर्जा का केवल एक छोटा सा अंश आबद्ध करते हैं और शेश आप्रयुक्त उर्जा प्राया उश्मा के रूप में विसरित हो जाती है। उत्पादकों के सकल उत्पादन या सकल प्रात्मिक उत्पादन यानि जी पीपी में आबद्ध उर्जा का भाग उनकी इस्थित शत से श्वासन के रख रखाव के लिए और शाकाहारियों को भोजन उपलब्द कराने के लिए किया जाता है। शाकाहारी मांसहारियों को उर्जा प्रदान करते हैं और आप्रियुक्त उर्जा अपमार्जकों को प्रेशिद हो जाती है। पारिस्थितिक प्रामिट, सूची स्तंब, पोशी सन्रचना को पारिस्थितिक प्रामिट के रूप में गराफिय तरीके से दिखाया जा सकता है। तीन प्रकार के पारिस्थितिक प्रामिट होते हैं ये निम्न हैं संख्या का प्रामिट, जव मात्रा का प्रामिट और उर्जा का प्रामिट। संख्या का प्रामिट ये क्रमिक पोशी स्तरों पर संख्याओं के क्रम में उतपादकों, शाकाहारियों और मांस भक्षियों के बीच संबंध प्रदेशित करते हैं निम्नतर से उच्छतर पोशी स्तरों तक जीवों की संख्या में क्रमिक घटोत्री होती जाती है पारिस्थितिक प्रामिट, सूची स्तंब पोशी सन्रचना को पारिस्थितिक प्रामिट के रूप में ग्राफिय तरीके से दिखाया जा सकता है तीन प्रकार के पारिस्थितिक प्रामिट होते हैं ये निम्ने हैं जैव मात्रा का प्रामिट जैव मात्रा का प्रामिट ये प्रतेक पोशी स्तर पर जैव मात्रा की सापेकशिक मात्राएं दर्शाने वाला ग्राफिय निरूपन होता है इसमें सजीवों को प्रतेक आहारिस्तर से एक कत्रित किया सुखाया जाता है और फिर भर्मापन किया जाता है ये शुश्क भार सजीवों में कार्बनिक पदार्थो की मात्रा दर्शाता है। जलिये पारी तंद्र में जयव मात्रा का प्रामेट उल्टी आकरिती वाला होता है, क्योंकि ये उच्चतर पोशिस्तर की ओर जयव मात्रा में तीवर ग्रावट प्रकट करता है। उर्जा का प्रामेट उर्जा का प्रामेट उर्जा का प्रामेट कभी उल्टे नहीं होते। ये प्रामेट एक पोशिस्तर से उपर के पोशिस्तर में उर्जा का इस्थनांतरन दर्शाते हैं। पारिस्थितिक अनुक्रमन किसी पारी तंत्र में किसी बाहुल्ले प्रकार की स्पिशीस या समुदाय का अन्य द्वारा क्रमिक प्रतिस्थापन जिसके फल सरूप एक स्थाई चरम समुदाय विक्सित हो जाता है। किसी क्षेत्र में क्रमिक रूप से स्थान घेरता है क्रमक कहलाता है। पूर्व अनुमान कर सकते हैं। क्रमिक क्रमक स्थरों में स्पिशीस की विविद्धा, कोल जैव मात्रा, विशेश विशिष्टिकरण तथा मृधा में ह्यूमस मात्रा में वृध्धी की प्रवृत्ती होती है। इसमें सरल खाद्दे श्रंकलाओं से जटिल खाद्दे जालों की ओर प्रगती की प्रवृत्ती होती है। वासिस्थलों में जलिये या शुष्क दशाओं से समाद शुष्क मैसिक दशाओं में परिवर्धित होने की प्रवृत्ती होती है। पात्पूं एवं जन्तू समुदायों का अनुक्रमन समरान धर चलता है, हालकि पादप अनुक्रमन आसानी से द्रश्यमान होता है. पारिस्थितिक अनुक्रमन अनुक्रमन के प्रकार अनुक्रमन दो प्रकार के होते हैं. प्रात्मिक अनुक्रमन दुईतियक अनुक्रमन प्रात्मिक अनुक्रमन ये ऐसा जैव अनुक्रमन है जो नगन चट्टानों, लावा निक्षेप, रेत के टिब्बों, समंदर से निकले नहीं दीपों या नवविक्सित जील या तालाबादी जैसे उपस्तर में विक्सित होता है ऐसा उपस्तर प्रथम जीवन या प्रोगामी समदाई के प्रती विरोधी होता है ऐसी परस्थितियों में केवल कुछ सरल तथा कठोर जीवी जीवित रह पाते हैं प्रात्मिक अनुक्रमन के अनुक्रमन स्तरों का क्रम प्रात्मिक क्रम कहलाता है हिमनतिये निवर्तन के पश्चाथ प्रात्मिक अनुक्रमन होता है हिम्न दिये निवर्तन के पश्चाद नगन चट्टाने पीछे बची रह जाती है समय के साथ इन चट्टानों पर मौस और लाइकेन पनपने लगते हैं जब ये मृध हो जाते हैं तो इनके कारवनिक पदार्थ अपरति चट्टान कड़ों से मिश्रित होकर सरल मृधा बनाते हैं मृधा बनने के साथ घास और छोटे शाकिये पादप उगने शुरू हो जाते हैं गहराई में मृधा अधिक जलधारन करती है क्रमेक रूप से व्रिक्ष विक्सित होते हैं जिससे परिपक्व मृधाओं पर चरम समुदाय का विकास होता है पारिस्थितिक अनुकरमाण दुईतियक अनुकरमाण ये एक जैव अनुकरमाण होता है जो ऐसे एक शित्र में होता है जो पूर्व प्रचलेत जैव समुदायों के आग, सूखे, भूस खलन, भूकंप इत्यादी के कारण नश्ट हो जाने के उपरांत रिक्त हो जाता है और जहां कुछ मात्रा में सूश्म जीव वा परियाप्त मात्रा में कार्बनिक पदार्थ बच जाते हैं अफशिष्ट प्रजातियां वो सिक्षितर में घुसने वाली कुछ नई प्रजातियों के साथ मिलकर एक नए समुदाय को उत्पन्द करती हैं समुदाय में क्रमक परिवर्तन होते हैं और अन्तता एक जलवाईविक चरम समुदाय का उधै होता है दुईतियक अनुक्रमण स्तरों का क्रम दुईतियक अनुक्रमण कहलाता है पातपों का अनुक्रमण पातपों में अनुक्रमण के साथ स्तर होते हैं प्लवक स्तर प्लवलकों के बीजाणों वायू या जन्तूओं के माध्यम से नव निर्मित जल निकाय थक पहुँच जाते हैं प्लवक स्तर में मुख्यता सुख्ष्म स्वापोशी सजीव जैसे की हरित, फ्लेकलेट्स, डायटम्स और क्यानो बैक्टिरिया आते हैं ये फाइटो प्लेंग कटन यानि पादप प्लवक कहलाते हैं, पादप प्लवकों की समझ्टी प्राणी मंद प्लवकों यानि जू प्लेंग कटन से संतलित होती है, जो पादप प्लवकों को उखाते हैं पादप कलवकों की मृत्यू और अब घटन सिल्ड से मिश्रित होकर तालाप के तल में नर्म की चड़ बनाता है, जो अगले क्रमक स्तर की सम्रिद्धी हेतू अनुकूल होता है जड़ योग्त निबंगन यानी जड़िये जलोद भिद स्तर कार्बनिक पदार्ट से मिश्रित नर्म की चड़ निमगन पादपों जैसे की पोटे मोगेटन, हाइड्रिला, वैलिस नेरिया, योट्री क्यूलेरिया, जैनी चेलिया इत्यादी की सम्रिद्धी के अनुकूल होता है इनकी जड़ें कीचड में होती हैं और पानी से भरी रहती हैं पादपों के आसपास सिल्ट और रेत का संचय जलनिकाय को उथला पनाता है निबंगन पादपों की बृत्यू और अपक्षय नव निर्मित ब्रदा को हुमस से सम्रिद्धी करता है इससे एक शेत्र निबंगन पादपों के लिए कम उप्यूक्त हो जाता है और अगले क्रमक स्थर के लिए अधिक उप्यूक्त हो जाता है प्लावी स्थर यानि प्रात्रियन खेत्र में तहरते इस्तिरक पात्पों जैसे की निम्फिया, नेलूंबो इत्यादी की प्रजातियां घुसाती हैं ये बाद अब जल को खनिज एवं कार्बनिक पदार्तों से समरिध्ध कर देते हैं कुछ मुक्त प्लावी प्रजातियां जैसे की एजोला, लेमना, वोल्फिया, पिस्टिया, स्पाइरोडेला, एकॉर्णिया अत्यादी भी यहां प्रकट हो जाती हैं प्लावी स्थर की तीवर समरिध्धी होने से तल और मोटा होता है तथा परिधी पर जल उथला हो जाता है नर्कुल अनूपिस्थर जल धलिये पादब जैसे की टाइफा, फ्रेकमेटिस, सेगिटेरिया, स्क्रिप्स इत्यादी खेत्र में प्लावी पादबों को प्रतिस्थापित कर देते हैं ये पादब प्रचुर मातरा में कार्बनिक पदार्थ उत्पन्ने करते हैं तथा जल की विशाल मातरा को जानते हैं ये पादब तल छटिये सामकरी वा हिमस को संचित करते हुए तट निर्मित करते हैं उपस्तर अब दलतली भूमी में बदल जाता है कच्छ शाथवा लिस्ताय जलनिकाई के दलतली तट पर केरेक्स, साइपेरस और जंकस इत्यादी प्रजातियां आ जाती हैं कुछ घास जैसे की थेमेड़ा, डाइकेंथियम और कुछ शाख जैसे की काल्था, कैमपनूला, पॉलिकोनम इत्यादी भी क्षेत्र को घेर लेती हैं ये पादब इस क्षेत्र को और अधिक हुमस समरित बना देते हैं कास्ट भूमी स्तर, इस स्तर में इस क्षेत्र में कुछ जाड़ी नुमा पादब आ जाते हैं, जो तेज धूप तथा जलमंगनता दशाओं को सहन कर सकते हैं उधारन के लिए स्वफेलेंथस ये छाया उत्पन्न करते हैं और तीवर वाशबोस सर्जन द्वारा मृदा को शुष्क बनाते हैं धूप तथा जलमंगनता सहन कर सकने वाले कुछ व्रिक्ष जैसे की पापलस, एलनस, इत्याधिवी चित्र में आ जाते हैं ये पादप वाशबोस सर्जन करते हुए जलिस्तर को और किराते हैं तथा अधिक मृता निर्माण करते हैं चरम वन पूर्व अध्यासी विलुप हो जाते हैं और उनका इस्थान अधिक छाया, सहनशील और समोध भिदिये प्रजातियां ले लेती हैं इस प्रकार कभी गहरे जल के अंतर गत रहा, खेत्र, अंततह, एक वन में रूपांतरेत हो जाता है ये ध्यान रखना चाहिए कि चरम समुधाई की प्रकृती जलवायू पर निर्भर होती है वन समुधाई तभी विक्सित होता है जब जलवायू अधिक नम हो शुष्क जलवायू में चरम समुधाई, घाज भूमी या किसी अन्य जीरक समुधाई में बदल जाता है पोशक चकरण सजीवों में तथा सजीवों वा उनके भौतिक परियावरण के बीच पोशकू या तत्वों का संतत्विनिमें जैव भूर असायने किया पोशक चकर कहलाता है पोशक चकर के प्रकार, गैसिये और अफसादी गैसिय पोशक चक्र के स्रोत वाय मंडल में उपस्तित हैं, कार्बन, नैटोजन चक्र आधी गैसिय पोशक चक्र के उधारण हैं, अफसाधी पोशक चक्र के स्रोत भूप प्राटी में उपस्तित हैं, फास्फोरस, पोटेशियम चक्र आधी अफसाधी पोशक चक्र के उधा पारितंत्र कार्बन चक्र प्रिध्धी करते हैं। समय के साथ पाधपों की मृत्यू हो जाती है और वे भूमी के अंदर दप जाते हैं। जो लाखों वर्षों का समय बीचने के साथ कार्बन से बने जीवाश्म इधनों जैसे की कोईले और तेल में बदल जाते हैं। जब मनुष्य जीवाश्म इधन जलाते हैं तो अधिकांश कार्बन कार्बन डायोकसाइट के रूप में तीवरिता से वाईू बंडल में प्रवेश कर जाता है। एक और वायो मंडल में उश्म आबद कर लेती है। इसके तथा अन्य हरित क्रीह कैसों के बिना प्रित्वी एक जमा हुआ जगत बन जाएगी। लेकिन मनुश्यों ने इतना अधिक इंधन चलाया है कि अब वायू में कारबन डायोकसाइट की मात्रा उससे 30 प्रतिशत अधिक है जितनी ये 150 वर्ष पहले थी। इससे प्रित्वी दिनों दिन गर्म होती जा रही है। वायू मंडल फासफोरस का भंडार नहीं है ना ही सूश्मजीव फासफोरस को नाट्रोजन की तरह इस्थिर करते हैं। जैव मंडल में फासफोरस का लगभग समस्त भाग पातपों की जड़ों त्वारा मृदा से अफशोशित किये जाने के माध्यम से पहुँचता है। जब फासफोरस खनीजों से युक्त चट्टानों का अपक्षय होता है तो मुखिता CA5PO4 तीन OH घुल जाते हैं और सजीवों के उपयोगे तो अकार्बनिक फासफोरस का अपिक्षक्रित छोटा भंडार उपलब्द हो जाता है। अधिकांश मृताओं में पात्पों द्वारा अफशोर्शित किये जाने वाले फासफोरस का बड़ा भाग उन कार्बनिक अड़ों से आता है जिनका अबघटन होने से पात्पों हेतू उपलब्द अकार्बनिक रूपों में फासफोरस मुक्त होता है। कार्बनिक अबध पोशक तत्वों का पादप उपलब्द रूपों में निर्मोचन खनीजी करण कहलाता है। पासफोरस का उप्योग सजीवों तवारा ओर्जा इस्थनांतरण में नुकलियक अमलों के एक खटक के रूप में तथा जहविक छिलियों के सन्रचनात्मक तत्व के रूप में किया जाता है। पारी तंद्र सेवाएं पारी तंद्र निम्न सेवाएं प्रदान करता है। वायू मंडल के गैसिये संघटकों का रख रखाव करना। वनो एवं महासागरिये तंद्रों द्वारा जल वायू नियंत्राण। प्राकृतिक कीट नियंत्राण। ब्रदा का निर्माण एवं संदक्षन। जल का संदक्षन एवं शोधन, पूशक चक्रन इत्यादी। क्या आप जानते हैं। 1935 में आर्थर ट्रांसले नामक अंग्रेज पारस्थितिक विद ने पारी तंद्र शब्द प्रस्तव किया। कुछ पोशक तत्वों तथा धूप का प्रबंध करके ओशन कटी बंधिये फलों वाले पौधों को घरों के अंदर उगाया जाना संभव है। पूरी पृत्वी पर निर्वनी करण जलवायू परिवर्तन का सबसे बड़ा कारण है। सारांश हाईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। पारी तंत्र में किसी क्षेदर के समस्त जैव वा अजैव घटक तथा उनकी अन्योनिक क्रियाएं संभलित होती हैं। जैमात्रा के उत्पादन की दर उत्पादकता कहलाती है। कारणिक पदार्थ की एक निश्चित मात्रा का उत्पादकों के जीवन हे दू श्वहसन आदी में उत्पादकता कहलाती है। अब घटन वह प्रक्रिया है जिसमें जटिल कारबनिक पदार्थ, सरल कारबनिक पदार्थों में और अन्तता अकारबनिक योगिकों के रूप में खंटित किये जाते हैं। शाकाहारी पादपों से सीधे अपना आहार प्राप्त करते हैं। मास भग्षी ऐसे जन्तु होते हैं जो अन्ने जन्तुओं का आहार या शिकार करते हैं। पातपों एवं जन्तूं दोनों का उपभूख करने में सक्षम जन्तू सर्वहारी कहलाते हैं जैसे की मनुष्य सरोज से पातपों में उर्जा का इस्थानांतरण जो सजीवों की एक श्रंखला के मात्यम से आहार लेने और आहार बन जाने की प्रक्रियतवारा होता है वहाँ खादे श्रंखला कहलाता है किसी पारिस्थितिक समदाय में खादे श्रंखलाओं का अनियोन्ने संबंध खादे जाल कहलाता है खादे श्रंखला में अपने आहार संबंधों के अनुसार जीव एक स्थान से ग्रहन करते हैं जो उनका पोशिस्तर कहलाता है पोशी सनलचना को पारिस्थितिक प्रामिट के रूप में ग्राफिय तरिक्टे से दिखाया जा सकता है किसी पारितंत्र में किसी बहुल्ले प्रकार की इस्पिशीज या समुदाय का अन्ने दोरा क्रमिक प्रतिस्थापन जिसके फल सरूप एक स्थाई चरम समुदाय विक्सित हो जाता है पारिस्थितिक अनुक्रमन कहलाता है पात्पो में अनुक्रमन के साथ इस्थर होते हैं प्लावक इस्थर, जड़ियुक्त निबगन, जड़िये चलोद भीदे इस्थर, प्लावी प्रातरण इस्थर, नरकुल अनुप इस्थर, कच्च शात्वल इस्थर और काश्ट भूमे इस्थर चरम वन, कारबन चक्र में वायु मंडल या जल मंडल भंडार होता है, पस्फोरस चक्र में स्थल मंडल भंडार होता है, कर में स्थल में स्थल मार जान लपक शिख भंडार होता है,